डियर स्टूडेंट्स, हम आपके जो हिंदी सब्जेक्ट है उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख रहे हैं। तो जो भी क्वेश्चंस यहाँ बताए जा रहे हैं एक बार चेक कर लीजिए आपने कितनी अच्छी तैयारी कर रखी है और क्या आपने ये क्वेश्चंस पढ़ रखे हैं। तो यहाँ पर जो पहला अगर आप क्वेश्चन देखेंगे तो काव्यांश दिया गया है जिसकी सप्रसंग व्याख्या करनी है। तो ये काव्यांश है आपके सामने, बधी न सकेऊ सही मोर दुलारा। तो इस तरह से ये काव्यांश है, अगर आप इस काव्यांश को देख लेते हैं तो आपको शायद समझ में आ जाएगा कि आपको आपने इसको पढ़ा था या नहीं पढ़ा था। तो इस तरह का ये काव्यांश है। दूसरा इसके अथवा पार्ट में जो है, मैं क्योंकि दो पेपर दिखाऊंगा अभी आपको, दूसरा पेपर भी बता देता हूँ मैं, ये वाला है जिसमें ये प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बास समानी। तो इस वाला भी आपको दिखाना है, मैं बाद में बताऊंगा आपको, पहले एक पेपर को कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो है ये आपका एक खंड क में ये आ सकता है, पॉसिबिलिटी है, आप इसको अगर आपने नहीं पढ़ा है तो ज़रूर तैयार कर लें। इसी के अथवा में वैराग्य छोड़ बाहों की विभा संभालो, ये वाला भी है। तो अथवा में मतलब या तो आपको ये करना होगा या ये करना होगा। इसके बाद में ख खंड में जो है आपको पंक्तियों का काव्य सौंदर्य बताना है, जब जब वह सुधि कीजिए, तो ये वाला जो है इसका काव्य सौंदर्य आपको बताना है, दो मार्क्स मिलेंगे इससे। आगे जो क्वेश्चन है इसमें मैं अभी आपको आंसर्स नहीं बता रहा हूँ, केवल क्वेश्चंस बता रहा हूँ और इतना भी समय नहीं है कि इनको सॉल्यूशन दे पाऊँ मैं आपको। तो फटाफट एक बार क्वेश्चंस देख लीजिए कि आपने इतने तैयार किए हैं नहीं किए हैं। किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं आपको, जो मीरा की आंतरिक पीड़ा का क्या कारण है और पद्माकर के अनुसार गोपी की ओर एक साथ कौन कौन कब दौड़े, ठीक है, तो यहाँ पे आपको बताना है। और तीसरा इसमें पूछा कि इसमें से कोई भी दो क्वेश्चंस के आंसर देने हैं, मतलब सारे इंपॉर्टेंट है, जरूरी नहीं है कि आपका आ, कोई छोड़ के आप आओ, पहले देखो कि आपको ये क्वेश्चंस आपने पढ़े या नहीं पढ़े। मुझे कदम कदम पर मैं कविताएं मुस्कुराकर प्यार भरी बातें किससे और क्यों करना चाहती हैं, तो इस तरह से ये क्वेश्चन है, आप देख पा रहे हैं। इसके बाद अगर हम और बात करें क्वेश्चनों की, तो यहाँ पर आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौन अथवा मैं नीर भरी दुख की बदली कविता का केंद्रीय भाव जो है आपको बताना है। तो कविता का केंद्रीय भाव आपको बताना है। तो अगर आपने मौन या फिर आपका नीर भरी दुख की बदली वाला नहीं पढ़ा है चैप्टर, तो इसका जरूर पढ़ लेना, इसका केंद्रीय भाव आप एक बार चेक कर लेना, ठीक है। इसके बाद में है आपका निम्नलिखित पंक्तियों में निहित छंद और अलंकार आपको बताना है। ये पंक्तियां हैं, वे रहीम नरधन्य हैं पर उपकारी अंग, ये वाला है आपका। तो इस वाले का आपको क्या बताना है, अलंकार और छंद, ठीक है। रोला छंद आपको सारे के सारे पता होने चाहिए। इसके बाद में प्रगतिवादी काव्य शोषितों के प्रति सहानुभूति का काव्य है, ये स्पष्ट करना है आपको। इसके बाद में इसी का अथवा पार्ट में पूछा गया है, नई कविता की दो प्रमुख विशेषताएं जो है आपको बतानी है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट जो है आपका क्वेश्चन आ सकता है जो गद्यांश से प्रसंग व्याख्या पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर गद्यांश है, आज अनुराधा समस्त प्रश्नों से मुक्त है, ये वाला एक पैसेज है, ठीक है, ये आपका दिया गया है चैप्टर से। अथवा में है आपका यह मन ही तो है, इसमें भी आपको करना है, या तो फिर आप ऊपर वाला करें या ये वाला। तो आप देख लीजिए कि आपने ये वाले जो है गद्यांश को पढ़े या नहीं पढ़े, आपने तैयार करे या नहीं करे। इसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट जो है पठित पाठ के आधार पर राजेंद्र यादव या फिर राम रामचंद्र शुक्ल की भाषा शैली की दो विशेषताएँ आपको बतानी है कि उनकी भाषा कैसी है, ठीक है, खड़ी बोली है या फिर कैसी है, ये आपको बताना है। निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर फिर आपको यहाँ पे कुटज वृक्ष की दो विशेषताएँ बताने हैं और बांझ का झूमता हुआ पेड़ किसका प्रतीक है ये आपको बताना है, या दो पीढ़ियों की कलागत मूल्यों पर बहस चल रही थी, लेखक क्या कहना चाहता है ये आपको बताना। तो इस तरह से ये तीन प्रश्न हैं, आप देख लीजिए कि आपने ये प्रश्न पढ़े थे या नहीं पढ़े थे। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका विराटा की पद्मिनी उपन्यास का संदेश क्या है ये आपको बताना है। उसके बाद में कुमुद की तीन चारित्रिक विशेषताएँ पूछी गई हैं, उपन्यास की भाषा शैली पर टिप्पणी आप कैसे दे सकते हैं वो आपको बताना है। इसके बाद है छोटी रानी ने रामदयाल से सर्व सर्वप्रथम को सर्वप्रथम क्या आदेश दिया था ये आपको बताना है। इसके बाद में है आपका देवी सिंह ने गौतमी को अपने अपनाने के प्रस्ताव पर क्या उत्तर दिया ये आपको बताना है। इसके बाद में आपका नेक्स्ट जो है इसमें पूछा क्या गया है, निम्नलिखित काव्यांश को पढ़ करके प्रश्नों के उत्तर। तो ये काव्यांश है इस तरह से, मैं सबसे छोटी हूँ तेरी गोद में सोऊं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और कई बोर्ड में ये आ चुका है, ठीक है। तो ये वाला जो है अनसीन पैसेज में भी आता है ये, मतलब आपके तो है चैप्टर में लेकिन जिसके नहीं है उसके अनसीन पैसेज में भी आया था और हमने इसको करवाया था सॉल्यूशन, ठीक है। तो कवित्री सबसे छोटी क्यों होना चाहती है, ये क्वेश्चन बिल्कुल सेम टू सेम ऐसा ही आता है। बड़े होने से क्या हानि है, ये भी क्वेश्चन आया था। माता छल किस प्रकार करती है, ये भी बिल्कुल आया था। और उसके बाद में बेटी माँ से क्या दिखाने की इच्छा कर रही है और इस कविता में कौन सा भाव है ये आपको बताना है, जिसमें विरह है, लगाव है, ईर्ष्या है, कौन सा है ये आपको देखा था, तो इसमें कौन सा है आपको बताना है, समझ करके आसानी से आप आंसर दे सकते हैं। तो इस तरह से ये एक है आपका। इसके बाद में अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो है आपका फिर से गद्यांश है, वो काव्यांश था और ये गद्यांश से प्राय देखा जाता है कि विज्ञान के क्षेत्र में, तो ये वाला जो है पैसेज आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके सामने है। स्क्रीन को पॉज करके आराम से पढ़ लेना सारा। और इसके बाद में जो है प्रश्नों के जो है यहीं से आपको जो है उत्तर देने हैं। तो यहाँ पर विज्ञान की राह पर चलने वाले धर्म की उपेक्षा क्यों करने लगते हैं ये आपको बताना है क पार्ट में। ख पार्ट आपके सामने धर्म का लक्ष्य क्या है, ग पार्ट में विज्ञान और धर्म के लक्ष्य में भिन्नता पूछी गई है, विज्ञान और धर्म में क्या समानता है ये बताना है, और दोनों के लक्ष्य एक दूसरे के पूरक कैसे हो सकते हैं, उचित शीर्षक क्या होगा और अलग अलग कौन सा विराम चिन्ह है इसमें, योजक निर्देशक या अल्प विराम कौन सा इसमें है, आपका डैश वाला जो है विराम चिन्ह आपको बताया गया है, और वैज्ञानिक शब्द में कौन सा प्रत्यय है, प्रत्यय और उपसर्ग ध्यान रखना, तो ये आपको बताना है। इसके बाद में है आपका नेक्स्ट कोष्टक में दिए गए निर्देशानुसार अनुसार जो है आपको उत्तर देने हैं। तो सेवक और पराधीन विलोम इसके आपको बताने हैं, ठीक है, विलोम पूछा गया है यहाँ पे है आपको जो कभी ना मरे उसको हम क्या कहते हैं, अमर कहते हैं, तो ये एक शब्द में बताना है। आकाश के दो पर्यायवाची नभ बता सकते हैं आप, और उसके बाद अलावा जो है आप आसमान बोल सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें। अतिथि हानि का शुद्ध रूप जो है आपको बताना है, तो यहाँ पे भी अशुद्ध है दोनों के दोनों। हानि में छोटी की मात्रा आता है और अतिथि में भी आपका ती के ऊपर छोटी की मात्रा आती है। नाक में दम करना वाक्य का जो है प्रयोग करना है, ये आपको बताना है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन है। इसके बाद में आ जाइए नीचे, अंश का जो है सार लगभग एक तिहाई में, मतलब इतना बड़ा है, इसको एक तिहाई में लिखना है। इसका अंश का सार आप देख सकते हैं। इसके बाद में निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर लगभग 300 शब्दों में निबंध लिखना है। निबंध जो है प्रिय लेखक हो सकता है, मित्रता का महत्व हो सकता है और सिकुड़ते वन या फिर वन संरक्षण इस तरह से आ सकता है, पर्यावरण संरक्षण इस तरह से भी आ सकता है, या प्लांटेशन यानी कि वृक्षारोपण भी आ सकता है। तो एक ही चीज़ होते हैं, बस आपको थोड़ा संभाल के लिखना होगा। विद्यार्थी जीवन और अनुशासन ये भी एक इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे चार आपको टॉपिक दिए गए हैं निबंध के। इसके बाद में है आपका निम्नलिखित विषयों में से किसी एक का भाव पल्लवन करना है। तो करत करत अभ्यास वाला है और पराधीन सपने हूँ सुख नाही ये वाला भी है। तो दोनों में से आपको जो है क्या करना है, एक का भाव पल्लवन करना है। आप किसी पहाड़ पर छुट्टियां मनाने गए थे, अचानक बर्फबारी होने लगी, अपने अनुभव को जो है आपको लिखना है अपने शब्दों में, तो वो आप अपने शब्दों में पिरो कर लिख सकते हैं। और अपनी बीमारी के बारे में बताकर अवकाश मांगते हुए अपने कार्यालय के प्रबंधक को एक पत्र लिखना है, ठीक है। पत्र लिखना है, ध्यान रखना है यहाँ पे आपका एप्लीकेशन और पत्र में थोड़ा सा अंतर है। और यह कहाँ पे कार्यालय पत्र यानी कि आपका औपचारिक पत्र जो है लिखना है, अनौपचारिक नहीं है, ये ऑफिशियल लेटर रहेगा आपका। और इसके बाद में जिसको हम इंग्लिश में फॉर्मल लेटर भी बोलते हैं। और प्रारूपण से क्या समझते हैं, इसकी दो विशेषताएं जो है आपको लिखनी है। अथवा में है आप टिप्पण लेखन के प्रकार जो है क्या होते हैं ये बता सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर जो है कक्षा में चौवन छात्र हैं, उन्हें गणित और विज्ञान में जो अंक प्राप्तियाँ हैं उन, उनको देख करके आपको समूह का बार चित्र मतलब बनाना है आपको। तो गणित का अंक दिया है और विज्ञान का दिया है, सौ से अस्सी के बीच में ग्यारह गणित के छात्र हैं और बारह जो है आपके विज्ञान के छात्र। ये वाला बार चार्ट आप आसानी से बना सकते हो। इसके बाद जो है इसका खंड आपका ख शुरू होता है, जिसमें सूचना प्रौद्योगिकी और हिंदी है। निम्नलिखित में से किन्हीं दो के अर्थ बताने हैं। संपादकीय कक्ष का अर्थ क्या होगा, लेख माला का क्या होगा और अंक का क्या होगा। इसके अलावा है एक ही वस्तु के विज्ञापन को अलग-अलग माध्यमों पर अलग ढंग से क्यों दिखाया जाता है, ये आपको इसका जो है उत्तर देना है। और अखबार लोकतंत्र की रक्षा करते हैं कैसे, ये आपको बताना है। इन्हीं दो के उत्तर इसमें देने हैं आपको। प्रिंट मीडिया में कंप्यूटर का क्या उपयोग है आपको बताना है। समाचारों का चुनाव करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ये आपको बताना है। या अनुवाद से संचार माध्यमों की भाषा पर क्या प्रभाव पड़ता है ये भी आपको बताना है। आपको अपनी चार साल पुरानी कार बेचनी है, समाचार पत्र के लिए एक विज्ञापन तैयार करना है और अपने घर के पास हुई एक सड़क दुर्घटना के बारे में समाचार आलेख तैयार करना है। आलेख तैयार करना, आलेख और फीचर में आपसे अंतर भी पूछा जा सकता है, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना। इसके अलावा जो है विज्ञान की भाषा जो हिंदी का आपका आएगा उसमें आके आ जाएगा निम्नलिखित शब्दों में से किन्हीं दो के अर्थ आपको बताना है। सिरा होती है, धमनी होती है, कभी कभी पूछता है बाइट क्या होता है और गुरुत्व क्या होता है और सुश्रुत संहिता क्या है ये आपको बताना है। इसके अलावा विज्ञान अंधविश्वासों से बचना कैसे सिखाता है, ये आपको बताना है कि आप विज्ञान के थ्रू कैसे बचते हैं। इसके बाद में है आपका जन संख्या वृद्धि से होने वाली कौन सी समस्याएँ हैं उनको आपको बतानी है। चार अंकों का है, बहुत ही सावधानी से लिखना होगा। अशिक्षा जनसंख्या वृद्धि का कारण कैसे बन सकती है, ये भी आपका इसके ऊपर जनसंख्या वृद्धि पर भी निबंध आ सकता है, ये भी ध्यान रखना है। तो ये वाला भी क्वेश्चन है आपका इंपॉर्टेंट। इसके बाद कंप्यूटर से क्रांति कैसे आई ये आपको बताना है, अथवा मैं आ, मतलब इसी के साथ में दूसरा पार्ट में जो पूछा गया तीन नंबर का, सामान्य भाषा और वैज्ञानिक भाषा में अंतर आपको स्पष्ट करना है। तो इस तरह से आपने जो प्रश्न देखे ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। और मैं आपको बता दूं दूसरा जो मैंने अभी आपको बताया था उसको भी देख लीजिए, यहाँ पे कौन कौन से प्रश्न इंपॉर्टेंट रहेंगे इस हिंदी विषय में। तो यहाँ पर देखिए यह है प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, ठीक है, ये वाला एक पैरा, पैराग्राफ आ सकता है इस टाइप का, आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इसको अगर आपने नहीं पढ़ा है तो जरूर पढ़ लेना। इस बार यूपी बोर्ड में ये वाला क्वेश्चन बिल्कुल as it is twelfth class में हिंदी में आया था, सेम टू सेम उठ करके, ठीक है। तो प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, ये वाला आप देख लेना। इसके अथवा पार्ट में भी आपसे फिर दिया गया है जीवन में आज के, ये वाला आपका है। तो अगर आपने सबको पढ़ा है तो आपको याद होगा कि आपको ये सब चीज़ें याद रखनी है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई और ये चीज़ हो गई। अब आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें ख खंड में है निम्नलिखित काव्यों का जो है पंक्तियों का काव्य सौंदर्य आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके सामने पंक्तियाँ हैं, पंक, पंक्तियों को देख लीजिए। इसके बाद निम्नलिखित किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं आपको। तो यहाँ पे भरत का भातृ प्रेम कविता के आधार पर बताइए कि भरत जब बोलने के लिए खड़े हो जाते तो उनकी आंखें क्यों डबडबा जाती है। मैं नीर भरी दुख की बदली कविता में परिचय इतना इतिहास यही से महादेवी वर्मा जी का क्या तात्पर्य है, ये आपको बताना है। इसके बाद कठपुतली बना मनुष्य दूसरों को भी कठपुतली बनाना क्यों चाहता है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे तीन क्वेश्चन आपने देख लिए, इनमें कौन कौन से क्वेश्चंस आपने पढ़े थे ये जरूर आप अपने आप को रिपेयर कर लेना दोबारा से। और सूफी काव्य और संत काव्य की दो विशेषताएं कौन सी हो सकती हैं आपको बताना है। परशुराम के उपदेश अथवा वह तोड़ती पत्थर कविता का केंद्रीय भाव जो है आपको बताना है। उसके अलावा है निम्नलिखित काव्य पंक्तियों में निहित छंद और रस का नाम जो है आपको बताना है। ये रहा आपके सामने पंक्तियां और इसमें निहित छंद और रस दोनों ही बताने हैं। इसके बाद में निम्नलिखित गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करनी है, या तो आप इस साधारणतः वाले का करें या फिर आज अनुराधा समस्त प्रश्नों से मुक्त हो चुकी है। ये भी देखिए ये क्वेश्चन दोबारा आया है, मैंने अभी अभी जो पेपर दिखाया था उसमें भी ये रिपीट हुआ है, ठीक है। इसके बाद में है आपका पठित पाठ के आधार पर रामचंद्र शुक्ल अथवा कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर की भाषा शैली की दो विशेषताएं बतानी है आपको, ठीक है। कभी-कभी जीवन परिचय भी पूछ सकता है, कोई भरोसा नहीं है एग्जामिनर का। निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के पुरानी पीढ़ी के लोग नई पीढ़ी को आगे क्यों नहीं आने देते, ये आपको बताना है। पीढ़ियां और गिट्टिया के पाठ के आधार पर आपको बताना है। और सागर तट से अपने होटल लौटते समय लेखक को किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, आखिरी चट्टान के आधार पर जो है आपको उत्तर देना है। और दो कलाकार पाठ के आधार पर आपको बताना है कि क्या अरुणा को भी कलाकार कहा जाना चाहिए, तर्क सहित आपको उत्तर देना है, अगर हाँ तो क्यों और ना तो क्यों। इसके बाद में है आपका नेक्स्ट जो है, आप कैसे कह सकते हैं धर्म के प्रति दृढ़ आस्था और देवी देवता में विश्वास बुंदेलखंड की संस्कृति के प्रमुख अंग हैं। अथवा में है आपका विराट की पद, विराटा की पद्मिनी उपन्यास का क्या उद्देश्य है, और आली मर्दान के चरित्र की तीन विशेषताओं पर प्रकाश आपको डालना है। तीन विशेषताएं पूछी है तो विशेषताओं को तीन पॉइंट में आप लिख दोगे। नायक सिंह ने देवी सिंह को क्या वचन दिया ये आपको बताना है। उसके अलावा देवी सिंह ने गौतमी को अपना अपनाने के प्रस्ताव पर क्या उत्तर दिया ये आपको बताना है। अथवा यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कविता को पढ़ने के बाद में आपको कोलाहल को हो या सन्नाटा, इस तरह से आपको ये एक छोटा सा कविता दिया गया और इसके दिए गए कुछ प्रश्न होंगे जिनके उत्तरों को आपको देना है। ये आपको पूरा पढ़ लेना है वीडियो को पॉज करके, और इस तरह से आपसे जो है प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो क पार्ट, ख पार्ट, ग, घ, अंगा देख लीजिए। जरूरी आपको मेन चीज़ है कि आपको कौन कौन से क्वेश्चंस जो है इंपॉर्टेंट रहेंगे वो दिखाया जा रहा है। ये पैसेज अनसीन पैसेज में से काउंट होता है, तो आप इसको देख सकते हैं और अपने हिसाब से जो है इसका आंसर भी दे सकते हैं। इस तरह के पैसेज आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे फिर गद्यांश मिलेगा, यदि वर्ष चैपलिन की जन्मशती का ना होता तो, तो ये वाला जो है आपको पढ़ना है। और फिर इसके बाद में इसमें भी जो प्रश्न पूछे गए हैं वो इसी पैसेज के हिसाब से आपको आंसर दे देने हैं। तो ये सारे के सारे प्रश्न आपके सामने हैं, इनके आंसर्स आपको दे देने हैं। इसके बाद में है आपका नेक्स्ट जो है निर्देशानुसार उत्तर देने हैं, तो मिश्र वाक्य में बदलना है। तो यहाँ पे बादल छान छाने पर मन खुश हो जाता है, तो यहाँ पर जो है इसको मिश्र वाक्य में बदलना है, मिश्रित करना है, ठीक है। वाक्य को शुद्ध करना है। यहाँ पर एक चाय का गरम गिलास पीते जाइए, ठीक है। इसके बाद में है उपयुक्त विराम चिन्ह लगाना है, तो यहाँ पे कहाँ पे विराम चिन्ह लगेगा, वाह कितना सुंदर दृश्य है, वाह जब आ गया तो यहाँ पे आपका विस्मयवादिक वो सब बोधक चिन्ह लगेगा और फिर लास्ट में फाइनल स्टेप लग जाएगा। उसके बाद में है आपका रचना अनुसार वाक्य भेद बताइए, तो यहाँ पे जो ये वाक्य है इसका भेद क्या है, उन लोगों ने अपना काम पूरा कर लिया। और हवा में गांठ लगाना अथवा एक अनार सौ बीमार मुहावरे का वाक्य में प्रयोग करना है, तो दोनों ही चीज़ें हैं, आप आसानी से कर सकते हो। इसके बाद में निम्नलिखित विषय में से एक का जो है भाव पल्लवन करना है, सबसे बड़ा उपकार और बुरा जो देखन मैं चला बुरा न मिलिया कोई, ठीक है ना, इस तरह से है। और प्रतिवेदन की उपयोगिता पर अपने विचार प्रस्तुत कर दीजिए, अथवा मैं फाइल पर टिप्पणी लेखन की क्या पद्धति है ये आपको बताना है। इसके बाद में है निम्नलिखित अवतरण का सार जो है आपको एक तिहाई शब्दों में एक शीर्षक जो है आपको बता देना है, ठीक है। तो इस तरह से आप कर देंगे। और यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं हंसी भीतरी आनंद वाला है, इसका जो है पूरा का पूरा पैसेज का जो है यहाँ से लेके कंप्लीट वाले का इसका सार बता देना है आपको, ठीक है, तिहाई शब्दों में। इसके बाद में है जो आपको यहाँ पे परीक्षा हाल में पहुँच पहुँचे तो पता चला प्रवेश पत्र घर पर रह गया।
आपको कैसा लगा अपने अनुभव को आप संक्षेप में लिखना चाहते हैं तो उसको लिखेंगे कि आपका जब प्रवेश पत्र रह गया तो आप क्या महसूस कर रहे हैं और क्या आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं, वो चीज़ आप अनुभव को दो लाइन दो का है तो तीस शब्दों से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। नीचे दिए गए चित्र को ध्यानपूर्वक देख करके पूछे गए प्रश्नों को देखिए, यहाँ पे एक बॉक्स है, इस बॉक्स में जो जो चीज़ें आ चुकी हैं इस बॉक्स में वो सारे के सारे व्यापारी को दर्शाती है। और इस बॉक्स के बाद में जो ये ट्रायंगल है ये बताता है इसमें प्रोफेसर के बारे में, और जो ये गोला है ये दिखाता है खिलाड़ियों के बारे में, ठीक है। इस तरह से ये आपने देख लिया। अब देखिए इसमें पूछा जाएगा व्यापारी जो खिलाड़ी है किंतु प्रोफेसर नहीं, तो आप देखोगे व्यापारी तो है लेकिन जो व्यापारी भी है और क्या है खिलाड़ी भी है, ठीक है, लेकिन क्या नहीं है, प्रोफेसर नहीं है। तो खिलाड़ी भैया ये ये द जो पार्ट है ना द, ये आपका व्यापारी भी है और खिलाड़ी भी है। इसके अलावा जो है हाँ सॉरी प्रोफेसर भी है, तो आपको ये द तो लेना नहीं है, आपको कौन सा लेना पड़ेगा फिर, आपको लेना पड़ेगा ना, है ना। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ना हो जाएगा। देखो व्यापारी जो खिलाड़ी है, व्यापारी तो है ही है बॉक्स में, और ये क्या है खिलाड़ी भी है, लेकिन क्या नहीं है ये प्रोफेसर नहीं है, तो इस ट्रायंगल के बाहर होना चाहिए। इसी तरह से आपसे घुमाए फिराए जाएँगे क्वेश्चंस को, थोड़ा सा आपको संभल के देना है आंसर। प्रोफेसर जो खिलाड़ी है लेकिन व्यापारी नहीं, प्रोफेसर जो खिलाड़ी भी है व्यापारी भी है, और प्रोफेसर जो व्यापारी है लेकिन खिलाड़ी नहीं। तो व्यापारी खिलाड़ी, और जो ये तीसरा है प्रोफेसर जो खिलाड़ी भी है तथा व्यापारी भी। तो देखिए आपको द ऐसा पॉइंट दिख रहा होगा, ये वाला द जो है आपका खिलाड़ी भी प्रोफेसर भी व्यापारी भी, तीनों है, ये तीनों के गोले में, तीनों चित्रों में आया है ना, तीनों जगह पे आ रहा है, तो द इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। इस तरह से आपको आंसर जो है सोच समझ के देने हैं। और दिन प्रतिदिन बढ़ती महंगाई महंगाई के ऊपर जो है चिंता व्यक्त करते हुए दैनिक समाचार पत्र के संपादक को जो है पत्र आपको लिखना है। पत्र किसी तरह का है, सबका फॉर्मेट सही होता है। सबसे पहले आपको संपादक अपना एड्रेस लिखना है, उसके बाद में संपादक महोदय का जो भी आपको दिया नहीं है तो आप किसी भी संपादक को दे सकते हैं। इसके बाद में बीसवां क्वेश्चन है, किसी एक विषय पे आपको पर्यावरण प्रदूषण है, पुस्तकों का महत्व है, करत करत अभ्यास, जड़ती बहुत सुजान और इंटरनेट संचार का सशक्त शक्तिशाली माध्यम, इस तरह से है आपका। और जो आपका अंतिम पड़ाव में हम पहुंच चुके हैं, जिसमें आपसे सूचना प्रौद्योगिकी और हिंदी में, जिसमें निम्नलिखित के दो अर्थ बताने हैं, फीचर का, पित्त पत्रकारिता और स्ट्रिंजर। इसके बाद में है मीडिया से क्या तात्पर्य है, ये किस लोगों को जागरूक बनाने में उपयोगी है, किस प्रकार के लोगों को, उपग्रह क्या है और इसकी क्या उपयोगिता है ये बताना है, फैक्स क्या है और इसकी कार्य प्रणाली को आपको समझा देना है, समाचारों का चुनाव करते समय कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखते हैं, रेडियो और दूरदर्शन की भाषा में क्या अंतर होता है स्पष्ट कर देना है, सूचनाओं के आदान प्रदान में मोबाइल की भूमिका पे आपको टिप्पणी लिख देनी है, विज्ञान की भाषा जो है इसमें आपको निम्नलिखित में से किन्हीं दो के अर्थ बताने हैं, जिसमें ऊर्जा का, धमनी का और अमोनिया का, ठीक है। इसके बाद में आपका विज्ञान और अंधविश्वास में क्या अंतर है, अंधविश्वासी कैसे अहित कर बैठते हैं ये आपको बताना है, और महर्षि चरक कौन थे और उनकी प्रसिद्धि के क्या कारण रहे, और जनसंख्या वृद्धि के कौन-कौन से प्रमुख कारण हैं, सौ उदाहरण स्पष्ट करना है आपको।
अथवा में है प्राकृतिक संसाधनों का मनुष्य ने किस क्षेत्रों में दोहन आरंभ किया? दोहन मतलब उसका जो है क्या करा है कि नुकसान ही करा है एक तरह से, है ना। और इसके बाद में कंप्यूटर पर हिंदी में काम करना सरल है, कुछ कुछ हिंदी सॉफ्टवेयरों का उल्लेख इस कथन की पुष्टि करके आपको बताना है। और विज्ञान की भाषा अन्य विषय क्षेत्रों की भाषा से किस प्रकार भिन्न है, ये आपको बताना है। तो ये थे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके रिक्वेस्ट के अनुसार मैंने डाल दिए। आप जरूर चेक कर लेना कि आपने इनमें से कितने पढ़े हैं। Thank you very much, have a good day.